खुश्यां चाहे किसी के भी साथ बाट लो पर गम हमेशा भरो से मन्द इनसान के साथ ही बाटो जो निशुल्ख है वही सबसे कीन्ती है जैसे नींद, शान्ती, आनंद, हवा, पानी, प्रकाश और सबसे ज़्यादा कीन्ती हमारी सांसे एक असी वर्षे बुजुर्ग के रदे का ऑपरेशन हुआ, बिल आया आठ लाक रुपे, बिल देखने के बाद बुजुर्ग की आँखों से आंसु आ गए, ये देखकर डॉप्टर ने कहा, घवराये मत, हम इस बिल को कुछ कम कर देंगे इस पर उस बुजुर्ग ने कहा, बिल तो बहुत कम है, अगर दस लाक भी होता तो भी मैं समर्थ हूँ, आंसु तो इस बात के लिए आए, कि जिस प्रभू ने अक्सी साल तक इस दिल को समाला, उसने आज तक कोई बिल नहीं भेजा, आपने केवल तीन घंटे समाला और आ आपना तो वो होता है, जिसके साथ बाते खुल कर की जा सकें, नकी समहल कर, सीधे इंसान को कभी धोका मत देना, क्योंकि सीधे इंसान का जवाब उपर वाला बड़े तेड़े तरीके से देता है, जो किसी का दिल दुखा कर सुक की तलाश में है, उससे जादा नाधान और कोई नहीं, अपनी अच्छी जंदकी गुजारने के लिए दूसरों की जंदकी बरबात मत करो, क्योंकि बद्धुआय तो, शम्शान से आगे के भी मुश्किले बढ़ा देती हैं, वक्त बनाने वाली को जरा वक्त दे कर तो देखिए, वो आपका वक्त ही बदल देगा, ज बहेतर है वो रिष्टा बनाया ही न जाए, जब रास्ते बंद नजर आने लगे, तो समझ जाना कि अब खुद में कमी ढूंडने का, और खुद को बदलने का वक्त आ गया है, खुश होना है तो तारीफ सुनिए, और बहेतर होना है तो निंदा, श्पीड ब्रेकर कितना ही बड़ा क्यूं न हो, गति धीमी करने से जटका नहीं लगता, ऐसे ही मुसीबत कितनी ही बड़ी क्यूं न हो, शांती से विचार करने से, चीवन में जटके नहीं लगते, मौन से जो कहा जा सकता है वो शब्दों से नहीं और दिल से जो दिया जा सकता है वो हाथों से नहीं मीथे हलवे की कटोरी में बादाम, काजू, सूजी सब तो दिखाई देते हैं पर जिस चीज से मिठास है वो शक्कर दिखाई नहीं देती ठीक ऐसे ही, हमारे जीवन में ऐसे कई लोग होते हैं, जो रोजाना दिखाई तो नहीं देते, पर अपने पन की मिठाज से हमारी जिन्दकी को खुश्नुमा रखते हैं रोग हमारी देह में पैदा होकर भी हमें नुकसान पहुचाता है, औशेदी वन में पैदा होकर भी हमें लाब ही करती है, हित चाहने वाला पराया भी अपना है, और अहित करने वाला अपना भी पराया है इंसान की शक्ति हमेशा उसकी आत्मा में होती है और आत्मा कभी विकलांग नहीं होती आपके जुबान ही आपकी कीमत है अपनी कीमत बढ़ाने के लिए अच्छे अलफाज इस्तमाल करें विश्वास तो वो दर्पन है जिसे तोड़ो तो पहले जैसा रूप नहीं और फिर जोड़ो तो पहले जैसा आक्स नहीं सचाई और अच्छाई कहीं भी ढूंड़ो अगर वो आप में नहीं तो कहीं भी नहीं आपका हरदेद दुखों से मुक्थ हो आपका मन चिनताओं से मुक्थ हो प्रसन्यतार से भरा धीवन हो रोग मुक्त शरीर हो आपका हर पल शुब सुन्दर सुखद और खुशियों से भरा हो इश्वर से यही प्रार्थना है मेरी सबका खयाल रखना पर अपना भी खयाल रखना हमेशा मुस्कुराते रहना कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए